वीडियो में हम बात करेंगे छठी क्लास के एंट्रेंस के बारे में कि छठी क्लास में क्या क्या होता है, किस किस तरह से एंट्रेंस होता है और किस किस तरह के हमारी जो फीस है इसकी वो क्या है। वो है आपके सामने सिर्फ six six six, triple six, यानी कि सिक्स हंड्रेड सिक्सटी सिक्स रुपीज में आपको पूरा का पूरा बैच मिलने वाला है, जिसमें आपके सारे एग्जाम, सारे टेस्ट, हर चीज, आपकी doubt classes, everything will be covered in only triple six. तो पूरी की पूरी तैयारी सिर्फ छह सौ छियासठ रुपए में हम आपको कराने वाले हैं। जी हाँ, मैं समझता हूं कि आपको यकीन नहीं हो रहा कभी इतने कम पैसे में। अब ये पैसे कोई हफ्ते के नहीं है, कोई महीने के नहीं है, ये पैसे पूरे बैच के हैं कि आप जो हैं इस ट्रिपल सिक्स में भी आप थोड़े और कम पैसे कैसे कर सकते हैं, यानी कि आपको और फायदा हम कैसे दे सकते हैं, कैसे दे सकते हैं। खासतौर से मैं अपनी बात करूं कि आप कर सकते हैं कूपन कोड का इस्तेमाल, मेरे कूपन कोड का इस्तेमाल जिसका नाम है A N A S A L I G. अगर आप कूपन कोड मेरा इस्तेमाल करेंगे तो आपको इस ट्रिपल सिक्स में भी दस परसेंट की छूट मिलेगी यूनिवर्सिटीज पर। तो अगली यूनिवर्सिटीज है हमारी बीएचयू। एएमयू की हमने बात कर ली, आप बहुत समझदार समझदार बच्चे हैं, आप समझ गए कि एएमयू की एंट्रेंस की तैयारी करनी है तो हमें किस किस चीज का ख्याल रखना है, कैसे कैसे पेपर आएगा, क्या पैटर्न होगा उसका, हमें कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ने हैं और कितने कितने नंबर के आएंगे। आप बहुत अच्छे से समझ गए, मैं समझता हूं इस बात को। अगली हम बात का अगर करें, हम बात कर रहे हैं भाई बीएचयू की, कि जनरल इंफॉर्मेशन क्या है भैया बीएचयू के एग्जाम की। जो बीएचयू जो यूनिवर्सिटीज है उसमें जो स्कूल है उसके अंदर सिक्स क्लास का एक एंट्रेंस होता है, तो उस एंट्रेंस में जो क्वेश्चन पेपर आएगा वो किस तरह का आएगा, वो कैसा आएगा, क्या होगा, क्या सब्जेक्ट हमें पढ़ना होगा, आइए जानते हैं। तो भैया हम बात कर रहे हैं कि भाई एग्जाम का जो ड्यूरेशन है वो कितना है, दो घंटे। सीधी सी बात भाई, दो घंटे का भी इसका, इसका ड्यूरेशन भी दो घंटे है, कोई ज्यादा बहुत देर आपको नहीं बैठना। एएमयू में भी दो घंटे बैठना था आपको एग्जामिनेशन हॉल में, और यहां भी दो घंटे बैठना है। अगला है कि एग्जाम मोड या लैंग्वेज। चलिए एग्जाम मोड जो होगा आपका वो क्या होगा, वो होगा ऑफलाइन। जैसे एएमयू में हम ऑफलाइन जा रहे थे, सेंटर पे जाएंगे, हॉल टिकट दिखाएंगे, अंदर जाएंगे, एंट्री लेंगे, फिर वहां पर सारी चीजें फॉर्मेलिटीज पूरी होंगी, फिर हम बैठकर एग्जाम देंगे दो घंटे, ठीक है। टाइप्स ऑफ क्वेश्चन, इसके भी क्वेश्चन हमारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आएंगे, आपको बताएंगे तो ओएमआर शीट कैसी होती है, कैसे भरा जाता है जब आप हमारा बैच ज्वाइन करेंगे, बहुत अच्छे से आपको पता चलेगा। अच्छा, अगली बात क्या है कि भाई कितने मार्क्स का होगा और कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे। तो भाई कितने मार्क्स का होगा, हंड्रेड मार्क्स का होगा। एएमयू का हमारा 85 मार्क्स का था, लेकिन ये है हमारा हंड्रेड मार्क्स का, ठीक है। अब हंड्रेड मार्क्स का है और नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी हंड्रेड है, यानी कि एक नंबर का एक सवाल। नेगेटिव मार्किंग, इसमें भी नेगेटिव मार्किंग बच्चों नहीं है, तो फिक्र की बात नहीं है बिल्कुल भी। आप बिंदास होकर अपना जवाब लगाइए, वहां पर आपका नुकसान नहीं होगा अगर आपका जवाब गलत होता है तो। लेकिन आपका जवाब अगर बाई चांस सही हो जाता है, आपने अगर तुक्का मारा है, कोई डाउटफुल है, सही हो जाता है, तो आपको उसका नंबर मिलेगा, तो आप फिक्र ना करें, नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं है। अच्छा, इसमें जो सेक्शंस हैं, जो सब्जेक्ट्स हैं, कौन कौन से सब्जेक्ट हैं, कैसे कैसे हमें क्या क्या पढ़ना पड़ेगा, कितने कितने मार्क्स के आते हैं, तो अगर हम उसकी बात करते हैं तो भैया हमारे सब्जेक्ट क्या आते हैं, बीस मार्क्स के सारे सब्जेक्ट आते हैं, ट्वेंटी मार्क्स ईच। अब कौन कौन से subject? Hindi, English, science, mathematics and GK, ठीक है। हिंदी, इंग्लिश, साइंस, मैथमेटिक्स और जनरल नॉलेज, ये सब यानी कि कितने हो गए? देखिए एक दो तीन चार पांच, कितने हैं हमारे सब्जेक्ट? पांच। फाइव इंटू ट्वेंटी जब हम करेंगे तो क्या होगा भाई? फाइव इंटू ट्वेंटी जब हम करेंगे तो क्या होगा? फाइव टू टेन, जीरो, यानी कि क्या हुआ? हंड्रेड। यानी हमारे पांच सब्जेक्ट हैं, पांचों सब्जेक्ट जो हैं वो बीस बीस नंबर के, यानी इक्वल वेटेज है। यानी हमें सारे सब्जेक्ट बहुत अच्छे से पढ़ने पड़ेंगे क्योंकि हर किसी में equal number of question, equal weightage है, वो हमारा यहाँ पर हमें मिलता है बीएचयू के एंट्रेंस एग्जाम में, बीएचयू के सिक्स क्लास के एंट्रेंस एग्जाम में। इस बात को हम याद रखें, हम बात कर रहे हैं छठी क्लास की।